Hello champions, welcome back to Let's Score100। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि टॉपर्स ऐसा क्या अलग करते हैं कि उनको sst के लॉन्ग आंसर्स में 5 ऑन 5, यानी उनको sst के लॉन्ग आंसर्स में फुल मार्क्स मिलते हैं, जबकि एक एवरेज स्टूडेंट को मैक्सिमम 2.5 या 3 मार्क्स ही मिल पाते हैं आउट ऑफ 5 मार्क्स। आज की वीडियो में हम लोग एक टॉपर के आंसर शीट की एनालिसिस करेंगे और मैं अपनी तरफ से आप लोगों को कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगा जिसको आप यूज करेंगे तो आप भी सोशल स्टडीज के लॉन्ग आंसर्स में 5 ऑन 5 मार्क्स पा सकते हैं। बट मुझे आपसे दो वादे चाहिए। पहला वादा कि आप वीडियो को तुरंत रोक दीजिए, एनसीईआरटी की बुक, नोटबुक और पेन लेके आइए। दूसरा वादा मुझे आपसे ये चाहिए कि आप इस वीडियो को पूरा, हाँ हाँ आपसे ही कह रहा हूं, इस वीडियो को पूरा देखना है, खूब ध्यान से देखना है और सुनना है, और जो जो इंपॉर्टेंट बातें मैं आपसे शेयर करूंगा आप उसे नोट डाउन करें, ताकि वीडियो के खत्म होने के बाद जब आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस शुरू करेंगे तो आप इंश्योर करें कि आप उन पॉइंट्स को अपनी आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस में शामिल करें, so that you too can write like a topper. तो इसी के साथ आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने जो क्वेश्चन लिया है, इस पर्टिकुलर वीडियो में जो मैंने क्वेश्चन लिया है वो पिछले साल के क्वेश्चन पेपर 2022 का क्वेश्चन पेपर से लिया है। ये देखिए, 5 मार्कर क्वेश्चन है, सारे 5 मार्कर हैं। तो मैंने क्वेश्चन ये लिया है, प्लीज आप खूब ध्यान से देखिए, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन मैंने लिया है ये क्वेश्चन 5 मार्कर के साथ साथ 3 मार्कर में भी आ जाता है और 2 मार्कर में भी आ जाता है। तो इसको हम आगे, अ, बढ़ते रहेंगे और डिस्कस करते रहेंगे। तो पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन है, there are various reforms taken to strengthen parties in India so that they perform their functions well. Question का कीवर्ड क्या है? Various reforms taken to strengthen parties so that political parties का जो फंक्शन है वो उस फंक्शन को अच्छे से परफॉर्म कर सके, राइट। चलिए अब हम एक टॉपर की आंसर शीट लेने वाले हैं जो कि 2022 के बोर्ड के टॉपर की आंसर शीट है, ये आप देख सकते हैं।
ये CBSE बोर्ड 2022 के topper के आंसर शीट है और हम लोग देखेंगे इनके आंसर्स की एनालिसिस करके देखने की, देख करके सीखने की कोशिश करेंगे कि क्या ये ऐसा अलग क्या करते हैं जिसकी वजह से इनको long answers में फाइव ऑन फाइव मिलते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए, अच्छा इसी से, इसीलिए मैंने आपसे बोला था कि आप नोटबुक लेकर के बैठिए। अच्छा, ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है वो पॉलिटिकल साइंस के चैप्टर फोर से है, पॉलिटिकल पार्टी से है, तो आप वो टॉपिक जरूर खोल लीजिए, बहुत जरूरी है। अब देखिए, सबसे पहले देखिए ये मार्जिन आपको बनाने हैं, वन सेंटीमीटर इधर छोड़ना है, वन सेंटीमीटर इधर छोड़ना है। और जब आपका एक आंसर कंप्लीट हो, प्लीज इन पॉइंट्स को आप नोट करते चलिए, और जब आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करेंगे तो उसको आप जरूर इन पॉइंट्स को शामिल करिए। Trust me, you will hugely benefit. पहला आपने देखा वन सेंटीमीटर लेफ्ट और राइट में छोड़ना है। दूसरा आंसर आपका खत्म होने के बाद आपको एटलीस्ट थ्री लाइन्स छोड़ना है, सो दैट जो इवेल्युएटर हैं उनको कंफ्यूजन ना हो कि भाई ये एक ही आंसर है, इसमें लूजर आप होंगे। अब देखिए, आपको सेक्शन मेंशन करना है, सेक्शन मेंशन करने के बाद अलग कलर से उसे हाईलाइट कर देना है सो दैट वो अलग ही दिखे, ठीक है। उसके बाद देखिए इन्होंने आंसर की शुरुआत कैसी करी, इसके लिए फिर से एक बार क्वेश्चन पे वापस चलना पड़ेगा। देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा था, क्वेश्चन कर रहा था reforms taken to strengthen parties in India so that they perform their functions well. अब आंसर देखिए, आंसर में जैसे हम लोगों को सिखाया जाता है कि क्वेश्चन का जो पार्ट है उसको आप एज इट इज आंसर की शुरुआत में लिख सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। देखिए topper ने भी लिखा हुआ है वैसे ही, क्या लिखा है, reforms taken to strengthen parties in India so that they can perform their functions well, right. तो ये हो गई एक अच्छी सी शुरुआत। अब देखिए असली गेम यहां पे है कि toppers ऐसा अलग क्या करते हैं। अब आप यहां पे देखिए, तो सबसे पहले देखिए मैंने ये एनसीईआरटी की बुक से उठाया है। अब इसमें आप ये जानने वाले हैं कि toppers ऐसा अलग पढ़ते समय क्या करते हैं कि आंसर राइटिंग उनकी इतनी बेहतर हो जाती है। है patience, you will hugely benefit. आप ध्यान से सुनिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। देखिए ये पहला पॉइंट है, पढ़ते हैं इसे। The constitution was amended to prevent. अब जैसे ये पैराग्राफ पढ़ूंगा, पढ़ेंगे हम लोग तो पैराग्राफ दिया हुआ है, लेकिन पैराग्राफ को हम जब आंसर लिखेंगे तो उनको हम पॉइंट्स में लिखेंगे, राइट। आई तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को बेसिकली कीवर्ड्स, कीवर्ड्स को हम लोग अंडरलाइन करते चलेंगे। प्लीज अटेंशन दीजिए। The constitution was amended to prevent elected MLAs and MPs from changing parties. This was done because many elected representatives were indulging in defection, right? अच्छा, डिफेक्शन क्यों करते थे मिनिस्टर लोग? टू बिकम मिनिस्टर्स और फॉर कैश रिवार्ड्स। पहला कीवर्ड यहां मिल गया। दूसरा कीवर्ड क्या मिल रहा है? एनी एमपी और एमएलए चेंजेस पार्टीज, क्या होगा? ही और she will lose the seat in the legislature. तीसरा कीवर्ड क्या मिल रहा है हमें? तीसरा कीवर्ड हमें मिल रहा है कि हाँ, इसकी वजह से क्या हुआ, डिफेक्शन डाउन हो गया है, but at the same time हाँ has made dissent even more difficult. यानी पार्टी के जो सीनियर लीडर्स बोलेंगे, पार्टी के जो एक्टिव, जो कार्यकर्ता होते हैं, एक्टिविस्ट होते हैं या जो मेंबर्स होते हैं, उनको वही करना पड़ेगा, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने कीवर्ड्स पढ़ते समय टॉपर्स क्या करते हैं, इसी तरह से कीवर्ड्स को अंडरलाइन कर देते हैं। अब सारा सेंटेंस याद करने की थोड़ी जरूरत होती है, केवल कीवर्ड्स उठा लिया। अब जैसे कीवर्ड्स क्या थे, देखिए कीवर्ड्स क्या थे। पहला, मिनिस्टर बनने के लिए या कैश रिवार्ड लेने के लिए आ, वो एक पार्टी जिससे, जिसकी टिकट पे वो चुनाव जीते थे उसको छोड़ करके दूसरे पार्टी में चले जाते हैं। दूसरा, अब एंटी डिफेक्शन लॉ बन गया है, इससे क्या होगा कि जैसे ही वो पार्टी छोड़ेंगे तो वो चाहे एमपी हो चाहे एमएलए हो, उनकी जो मेंबरशिप है उस लेजिस्लेटिव असेंबली से चली जाएगी, है ना। अब तीसरा पॉइंट देखो, कीवर्ड ही डिस्कस कर रहा हूँ, देखो टॉपर ने लिखा कैसे है, बस दो मिनट दीजिए। तीसरा हम लोगों ने क्या देखा, तीसरा हम लोगों ने देखा इसकी वजह से क्या है कि जो डिफेक्शन हो रहा था, लोग एक पार्टी छोड़ करके दल बदल करते थे, अब वो रुक गया है। लेकिन इसका नुकसान भी हुआ, नुकसान क्या हुआ है कि अब जो पार्टी के सीनियर लीडर जो बात बोलेंगे वो पार्टी के जो ऑर्डिनरी मेंबर्स उनको मानना ही पड़ता है। अब देखिए टॉपर ने इसको लिखा कैसे, एक पैर, एक पेरू, एक पूरे पैराग्राफ को कैसे उन्होंने बड़ा सिस्टमेटिकली लिखा है। अब ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ से सबसे पहले देखिए इन्होंने हेडिंग लिखी, और जो आप हेडिंग लिखेंगे हेडिंग को अलग कलर की पेन से आपको हाईलाइट करना है। देखो बार बार अगर आप पेन, पेन चेंज करोगे एग्जाम में कि चलो मैं येलो कलर की पेन से लिख देता हूं, तो आपका ना टाइम बहुत ज्यादा खराब होगा। आप ब्लू से ही लिख सकते हैं हेडिंग को, या जो की वर्ड्स या की सेंटेंसेस उनको बाद में आप हाईलाइट कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। तो एंटी डिफेक्शन लॉ, ये हेडिंग हो गया, इसको अंडरलाइन कर दिया। अब देखिए उसके बाद एंटी डिफेक्शन लॉ क्या होता है, एंटी डिफ्लेक्शन डिफ्लेक्शन भी बोल सकते हैं और डिफेक्शन भी बोल सकते हैं, है ना। तो उसको सबसे पहले डिफाइन कर देते हैं। Deflection refers to changing party alliances from the party on which one got elected to another party. यानी जिस पार्टी से आपने चुनाव जीता था उस पार्टी को छोड़ करके मिनिस्टर बनने के लिए या कैश लेने के लिए आप दूसरे पार्टी में शामिल हो जाते हो, उसे बोलते हैं डिफेक्शन। अब देखिए ये जो पॉइंट्स हम लोगों ने अभी एनसीईआरटी में अंडरलाइन किया उसको देखिए कितना अच्छा है, इसको पॉइंट बना दिया उन्होंने, वन टू थ्री। अब देखो उन्हीं कीवर्ड्स को डेवलप कर दिया। देखिए क्या लिखा, the law was changed in order to prevent MPs and MLAs from changing party alliance to become minister or for cash reward. देखिए कीवर्ड उठा के आंसर बना दिया। दूसरा आप देख लीजिए, इसमें हम लोगों ने क्या कीवर्ड लिया था, lose membership of legislature. Any MP और MLA who changes party <laughs> alliance loses his और her seat in the legislature. तीसरा क्या हम लोगों ने पढ़ा था कि डिसेंट बड़ा मुश्किल हो गया है, यानी पार्टी बॉस की बात माननी ही पड़ेगी। While this has वाइल दिस हैज स्ट्रेंथन, हालांकि अब जो लीडर्स एक पार्टी को छोड़ करके दूसरी पार्टी में चले जाते थे वो उस बात में कमी आई है, बट इसका नुकसान क्या हुआ है, also made dissent more difficult, यानी पार्टी के जो सीनियर लीडर है, जैसे बीजेपी के केस में मान लीजिए अमित शाह, मोदी जी, उनकी बात सब लोगों को माननी ही पड़ेगी, राइट। चलिए अब देखें दूसरा पॉइंट देखते हैं, हम दूसरा पॉइंट देखते हैं। अच्छा, एक चीज़ आप लोगों से और शेयर, अ, करना चाहता हूँ। आप लोगों को लग रहा होगा कि टॉपर्स एकदम परफेक्ट होते हैं, टॉपर्स से कोई गलती नहीं होती। टॉपर्स के आंसर शीट में आपको दिखा रहा हूँ, टॉपर्स भी गलती करते हैं, बट आइए खुद देख लीजिए। पहले हम इसे पढ़ते हैं और देखते हैं कि हम्म, देखिए, हाँ, एनसीईआरटी में देखो दूसरा पॉइंट क्या है। The Supreme Court passed an order to reduce the influence of money and हाँ, reduce the influence of money and criminals. Now it is mandatory for every candidate who contest election file an affidavit. अच्छा, एफिडेविट में क्या होगा, details of his property and criminal cases, यानी जितने भी लोग इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने जा रहे हैं उनको एक एफिडेविट फाइल करना होगा सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन कमीशन के सामने, और उस एफिडेविट में लिखना होगा भैया हमने कितने मर्डर किए हैं, कितने लोगों की प्रॉपर्टी कब्जा करी है, मतलब कितने क्रिमिनल केसेस फाइल हैं उनके अगेंस्ट, राइट, और उनके पास कितनी प्रॉपर्टी है, इस चीज़ की डिटेल देनी है। देखिए लिखे टॉपर ने क्या लिखा है, राइट। आप लोगों को हमेशा लगता है कि यार टॉपर्स एकदम परफेक्ट नहीं, गलती सबसे होती है, बट कोशिश करें कि गलतियां जीरो हों या कम से कम हो। अब देखिए टॉपर ने क्या लिखा है, ध्यान दीजिए। सबसे पहले तो इन्होंने एफिडेविट की डेफिनेशन जो कि आपके एनसीईआरटी में दी है, जिसे आप भी लर्न कर सकते हैं अच्छे से, वही लिखी है। Affidavit is a signed document submitted to an officer in which पूरा एनसीईआरटी छापा हुआ है, उतारा हुआ है। तो बेसिकली इसमें आपका टाइम नहीं खराब करूंगा मैंने, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इन्होंने पहले पॉइंट में एफिडेविट की डेफिनेशन एज इट इज जो कि एनसीईआरटी में दी है वही लिख दिया है, राइट। दूसरा देखिए, the Supreme Court passed an order making it compulsory for the elected representatives, यानी जो लोग चुनाव में कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, इलेक्शन में कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, टू फाइल एन, ध्यान दीजिए, to file an affidavit stating their, देखो टॉपर ने क्या गलती करी है, educational qualification. Affidavit elected representatives की क्वालिफिकेशन जानने के लिए नहीं है, किसके लिए है, details of property and criminal cases. तो यहाँ पे डिटेल्स ऑफ प्रॉपर्टी की जगह इन्होंने क्या लिख दिया है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, राइट। तो जैसे मैंने बताया कि एज अ टीचर सारे डिटेल्स आपको याद नहीं रहते, लेकिन देखिए टीचर्स ने देखो करेक्ट भी किया है, ये देखिए करेक्ट भी किया है, है ना। थोड़ी बहुत गलती चल जाती है, बस कुछ भी इरिलेवेंट लिख दोगे थोड़ी चलेगी। अब यहाँ पे अगर लिख देता जैसे टॉपर की मैरिज सर्टिफिकेट तो थोड़ी चलेगी, इरिलेवेंट हो गया ना। आगे आगे आइए आगे देखते हैं।
<laughs> सो स्टेटिंग देयर, क्या यहाँ पे क्या आएगा, property, property details and criminal cases pending against them, right. अब तीसरे पॉइंट में उन्होंने क्या लिखा, तीसरे, अब देखिए इसकी वजह से क्या हुआ। अब देखो इतना बड़ा, आगे हम लोग ये भी देखेंगे कि अगर जो यही पर्टिकुलर क्वेश्चन जो कि 5 मार्कर में, अगर यही थ्री में, 3 मार्कर में आ गया तो क्या करेंगे आप, तो उस पर, या मान लीजिए कोई 3 मार्कर क्वेश्चन जो आपकी बुक में है 3 मार्कर, वो 5 मार्कर में आ गया तब आप क्या करेंगे। तो आगे, आगे आने वाली स्लाइड्स में हम लोग ये भी सीखेंगे कि 5 मार्कर क्वेश्चन अगर 3 मार्कर में आ गया तब उसके आंसर में क्या चेंजेस करने हैं, या 3 मार्कर क्वेश्चन अगर 5 मार्क्स में आ गया तो उसके लिए कैसे डिटेलिंग बढ़ानी होगी। तो आगे आने वाले स्लाइड्स में हम लोग ये भी सीखेंगे। तो तीसरा आप लोग देख लीजिए, तीसरे पॉइंट में उन्होंने क्या किया। अब देखिए एक पूरा पैराग्राफ था, ध्यान दीजिए, एक इतना पूरा बड़ा पैराग्राफ था, इन्होंने 3 पॉइंट्स में बना के लिख दिया। तो आपको पढ़ते समय ही कीवर्ड्स अंडरलाइन करके उसको ब्रेक कर लेना है कि भैया हमें पॉइंट्स में, पॉइंट्स में लर्न करने में भी आसानी होती है, लिखने में भी आसानी होती है, है ना। हाँ, एक चीज़ और, अगर मान लीजिए किसी आंसर को लेकर के आप श्योर नहीं हैं, आपको उस आंसर पे कमांड नहीं है, तो उस आंसर को पॉइंट में कभी मत लिखना, नहीं तो एग्जामिनर की निगाह ठीक वहाँ पे पड़ेगी और आप यू विल लूज मार्क्स, है ना। ये तो मतलब लास्ट रिजॉर्ट है, जब मान लीजिए आप फंस गए हैं, आपको नहीं आ रहा, तो पैराग्राफ में लिख देना, रिलेवेंट, तब भी रिलेवेंट बातें ही लिखना, इरिलेवेंट लिखोगे तो फिर आप गड़बड़ हो जाएगा। अब देखिए तीसरा पॉइंट क्या लिखा उन्होंने, this has promoted transparency as well as reduce the influence of, uh, money and criminal in politics. चलिए अगला पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हैं और हमारा थर्ड पॉइंट देखिए। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि देखिए इतना बड़ा पैराग्राफ है, तीसरा पॉइंट इतना बड़ा पैराग्राफ है, लेकिन उन्होंने देख लीजिए इन्होंने केवल three and half, three and half lines में लिख दिया है। आइए देखते हैं कैसे किया उन्होंने, पहले इसे डिटेल्स पढ़ते हैं। Election commission passed an order making it necessary for political parties to hold, ध्यान दीजिए, hold their organisational elections, file income tax returns. देखो कीवर्ड्स हैं जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, पढ़ते समय आप ऐसे ही पढ़ेंगे तभी टॉपर जैसे मार्क्स पाएंगे, है ना। The parties have started doing so but sometimes it, it is mere formality, it is not clear if this step has led to greater internal democracy in politics. अब देखिए दो पॉइंट्स निकल आए, hold their organisational elections and income tax. देखिए टॉपर ने कैसे इसे लिखा है, इतना सटीक बड़ा अच्छा लिखा है। देखिए हेडिंग डाल दी income tax, an order has, an order was passed to make it compulsory for parties to, ध्यान दीजिए, to hold their organizational elections and file their income tax returns. इतना सटीक, इतना मतलब एकदम कितना बढ़िया आंसर लिखा, कोई भी फालतू बात नहीं लिखी। इस तरीके का आंसर आप लोगों को लिखना है। चलिए अगली स्लाइड देखते हैं। अब देख लीजिए अगला पॉइंट जो है, हम्म, अब देखिए इतना बड़ा पैराग्राफ है और इसमें तीन चार बातें थी। देखो पॉइंट नंबर फोर ही है और हेडिंग उन्होंने दिया इन इंटरनल अफेयर रेगुलेशन और सारे पॉइंट्स। अब ध्यान दीजिए ये चीज़ें यहाँ से नहीं शुरू की गई हैं, जानते हैं आप लोग क्यों? ये जो पॉइंट्स इन्होंने लिखा है यहाँ, ये जो वन टू थ्री लिखा है यहाँ से लिख सकते थे, यहाँ से नहीं लिखा है, यहाँ इधर करके लिखा है। क्यों? सो दैट एग्जामिनर या जो इवेल्युएटर हैं, जो बोर्ड की कॉपी चेक कर रहे हैं, उनका ध्यान जा सके कि भाई मैंने क्लियरली ये पॉइंट्स यहाँ लिखेंगे। क्योंकि अगर जैसे यहाँ लिखेंगे तो कोई फर्क है जब नहीं दिखेगा। यहाँ पे देखिए उन्होंने जगह छोड़ी है तो क्लियरली दिख रहा है कि भाई मैंने पॉइंट्स लिखा। यहाँ डाल दें तो हो सकता है देर माइट बी कि एक बार uh, ध्यान चूक सकता है जो इवेल्युएटर हैं, जो कॉपी चेक कर रहे हैं, क्योंकि उनको ढेर सारी कॉपी चेक करनी होती है, ढेर सारे बच्चे होते हैं, जितनी कॉपी चेक करेंगे उतने पैसे बनेंगे, राइट। तो ये भी एक बात होती है। तो जितना आप कन्वीनियंट बना सके एग्जामिनर के लिए उतना आप बनाइए। अब देखिए उन्होंने कैसे लिखा है, देखो पैराग्राफ को पॉइंट्स में कैसे ब्रेक किया गया, इसी में है पॉइंट्स, अगर आप ध्यान से पढ़िए तो। A law should be made to, देखिए इसी में दिया हुआ था, इन्होंने कहीं अलग से हेडिंग नहीं बनाई। देखिए रेगुलेट द इंटरनल अफेयर्स, देखिए है ना, रेगुलेट द इंटरनल अफेयर्स, तो क्या बना दिया। अब आप इसे जरूर नहीं है बनाए, आप दूसरा बना सकते हैं, regulation of inter internal regulation of internal affairs, right. अब देखिए क्या, compulsory for political parties to, देखिए to maintain a register of its members, पहला पॉइंट। दूसरा फॉलो इट्स ओन कॉन्स्टिट्यूशन, तीसरा पॉइंट हैव एन इंडिपेंडेंट अथॉरिटी, चौथा पॉइंट एक्ट एज अ जज in case of party disputes. देखिए सारे पॉइंट्स वही लिखे हैं। देखिए maintain a register, have their own formal constitution, act as a जज, हैव इंडिपेंडेंट अथॉरिटी। देखो मान लीजिए कोई गलती हो गई तो उसको सिंपल ऐसे काट दिया, उसको ऐसे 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 करने की जरूरत नहीं है, सिंपल रखिए, है ना। एंड होल्ड ओपन एंड, तो बेसिकली वो उन्होंने एक दो तीन चार पाँच, पाँच पॉइंट्स बना दिए, ठीक है। चलिए हम लोग अगला टॉपिक टेकअप करते हैं। अगला टॉपिक है हमारा <laughs> देखिए बेसिकली हमारा यहाँ पे, यहाँ पे आप देखिए बहुत अच्छी बात आ, हमें सीखने को मिलती है। अब देखिए इतना बड़ा पैराग्राफ है, इतना बड़ा पैराग्राफ, उसको केवल दो लाइन में उन्होंने समाप्त कर दिया है। तो ये, ये आर्ट सीखना जरूरी है, सो दैट अगर कोई फाइव मार्कर थ्री मार्कर में आ जाता है तो आप उसे कैसे छोटा कर सकते हैं। आइए सब सीखते हैं इस चीज़ को। देखिए it should be made mandatory for political parties to give a minimum, देखिए give a minimum number of tickets, अब अब लगभग मिनिमम नंबर टिकट मतलब about one third to women candidates. देखो इसी चीज़ को उन्होंने कितना ब्यूटीफुली लिख दिया। आप इसको रिजर्वेशन लिख सकते हैं, रिजर्वेशन ऑफ वीमेन भी लिख सकते हैं। अबाउट, देखो बिल्कुल बिल्कुल काम की बात लिखी, about one third seats should be reserve for women in legislative assemblies.
<coughs> इसे लिखा जाता है सेंट्रल और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज। <coughs> अब देखिए ये इतना बड़ा पैराग्राफ है और इन्होंने केवल टू एंड हाफ लाइंस, देख रहे हैं आप, केवल टू एंड हाफ लाइंस में लिखा है। आइए देखते हैं, पहले कीवर्ड उठाते हैं। देयर शुड बी स्टेट, हाँ देखिए, there should be state funding of elections, the government should give parties money to support their election expenses. और कैसे दिया जा सकता है? इन काइंड और <laughs> इन काइंड और इन कैश। देखिए कितना ब्यूटीफुली इन्होंने लिखा है। देखिए, government support, the government should provide support to parties for election campaigns <laughs> in cash और इन काइंड। कितना ब्यूटीफुली इतनी बड़ी बात को छोटे में लिख दिया। ये होती है आर्ट <coughs> आंसर राइटिंग की। नाउ <coughs> हम लोग देखेंगे ये जो है लास्ट, ये वाला, इसमें बहुत ही सीखने की बात है आप लोगों के लिए। <coughs> अब देखिए ये इतना बड़ा पैराग्राफ है और इसको इन्होंने केवल, केवल टू पॉइंट्स में लिख दिया है। आइए देखिए इन्होंने ऐसा कैसा किया, समझते हैं। पहले पैराग्राफ ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। देखिए, there are two other ways in which political parties can be reformed. पहला, people can put pressure on political parties. This can be done through petitions, publicity, agitations. देखो पहला पॉइंट यहीं से मिल गया। पीपल्स पार्टिसिपेशन, कैसे लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं? दो तरीके से, जैसा कि बुक में दिया। देखो बुक में पूरा पैराग्राफ है, लेकिन इन्होंने इतना ब्यूटीफुली देखो इसका दो पॉइंट बना दिया। देखा, पहला जो कि यहाँ से शुरू होकर के यहाँ तक था, <laughs> दूसरा जो कि यहाँ, और उसको कितना कितने में समअप कर दिया उन्होंने, प्रोटेस्ट एंड रैलीज। जरूरी नहीं आप प्रोटेस्ट एंड रैलीज ही लिखें, आप ये भी लिख सकते हैं कि people can pressurise political parties through petitions, publicity and agitation. बस डन हो गया, राइट। इतना पूरा लिखने की जरूरत क्या? अच्छा, इतना पूरा आप लिखोगे तो फाइव मार्कर में आपको पता है वन ट्वेंटी वर्ड से ज़्यादा लिखना नहीं है, क्योंकि वन ट्वेंटी वर्ड से ज़्यादा आप लिखोगे दूसरे क्वेश्चन के लिए टाइम कम पड़ जाएगा, राइट। तो इस तरीके से जब आप अच्छे से पढ़ना सीख जाएंगे कि भाई पूरा पैराग्राफ दिया है, लेकिन पैराग्राफ में पूरा लाइन बाय लाइन नहीं लर्न करना है, ध्यान से पैराग्राफ को पढ़िए, कीवर्ड वहाँ से उठा लीजिए, और जब, जब भी आप आंसर लिखें कीवर्ड आप सारा लिख दीजिए। अभी हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर यही सेम क्वेश्चन जो फाइव मार्कर है थ्री मार्कर में आ गया तो इतने बड़े आंसर को छोटा कैसे करेंगे, मैं बताता हूँ, ध्यान से सुनिए। ये जो पूरे <coughs> सेवन के सेवन पॉइंट्स हैं हमारे, चलिए पहले देख लेते हैं ये वाला, ये दूसरा, दू-, दूसरा सेकंड है, इसमें क्या है, those who want this join political parties, right. Basically दूसरा सजेशन क्या है, ज्वाइनिंग पॉलिटिकल पार्टीज, यानी जनता अपनी तरफ से दो तरीके से पॉलिटिकल पार्टीज में सुधार ला सकती है। पहला, कि एजिटेशन करके, <coughs> प्रेशर डाल के, दूसरा खुद पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर करके, जैसे कि अरविंद केजरीवाल ने किया, राइट। अब जो मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि अगर यही सेम क्वेश्चन 5 मार्कर वाला अगर 3 मार्कर में आ जाता है तब आप क्या करेंगे? कुछ नहीं करना, सिंपल आप सारी हेडिंग, आप सारी हेडिंग के कीवर्ड्स आप लिख दीजिए। जैसे कि ये सेवन्थ क्या हुआ, लिखना था आपको पूरी 7 हेडिंग्स है, आप कट किस में करेंगे, एक्सप्लेनेशन में। या जैसे मान लीजिए चलो डिक्रीजिंग ऑर्डर में करते हैं, पहला ये हो जाएगा people's participation through, through people's participation, protest and rallies, joining political parties. उसके बाद बेसिकली अगर किसी भी 5 मार्कर को अगर आपको 3 मार्कर बनाना है, किसी भी 5 मार्कर को आपको 3 मार्कर बनाना है, तो कुछ नहीं करना, आप केवल उसके हेडिंग्स उठा लो और हेडिंग के साथ सपोर्ट में केवल एक या दो पॉइंट, जैसे मान लीजिए रिजर्वेशन आ गया तो केवल रिजर्वेशन नहीं लिखना, आपको लिखना है कि there should be 1/3 reservation for women in central and state legislative assemblies, that's all. या अब इस बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन है, जैसे government support, there should be government support for political parties in cash और इन काइंड, बस इस तरीके से एक्सप्लेनेशन देना है। तो किसी भी 5 मार्कर और 3 मार्क में लिख सकते हो। अगर मान लीजिए इसी टॉपिक से 2 मार्कर क्वेश्चन आ गया तो क्या करेंगे, 2 मार्कर क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है, एक बार देख लीजिए आप लोग। <coughs> 2 मार्कर क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है, हाँ 2 मार्कर क्वेश्चन <coughs> इस तरीके से आ सकता है। How can you say that political parties in India lack internal regulation, तो ये चारों पॉइंट्स आप लिख देंगे, है ना। तो ये जितने भी टॉपिक्स हैं जिनके पे, जिन पे हेडिंग बनी है वो 2 मार्कर में भी आ सकते हैं, तो आप उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसको पढ़िए। दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।